Hello friends, welcome back to my channel NITU'S COOKING HUB. आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसे चटपटे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ जिसे ना ही हम मैदे से बनाएंगे और ना ही समोसे के जैसा फोल्ड करने की हमें कोई ज़रूरत होगी। लेकिन जब आप इस रेसिपी को खाएंगे तो आपको समोसे की याद ज़रूर आएगी। तो आइए इस चटपटे नाश्ते की रेसिपी को बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया है ये छः आलू। तो ये बड़े साइज का आलू है जिसे मैंने बॉयल कर लिया और इसे हम हाथों से ऐसे तोड़ेंगे क्योंकि ये जो हम स्टफिंग बना रहे हैं इसमें छोटे छोटे से आलू के चंक्स रहेंगे तो वो बहुत टेस्टी लगेगा खाने में। और अभी मैंने यहाँ पे लिया है एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने तीन बड़े चम्मच ऑयल लिए हैं। साथ में मैं इसमें ऐड की हूँ आधी छोटी चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच राई। राई और जीरा यहाँ पे चटक चुका है तो इस टाइम पे मैंने लिया है एक प्याज। तो ये बड़े साइज का प्याज है जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट किया है और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। और यहाँ पे आप इसे लगातार चलाते रहें और एक मिनट हो चुके हैं और ये भुन चुका है। तो इस टाइम पे मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच किशमिश, साथ में एक बड़ा चम्मच मैं ये डाल रही हूँ काजू जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है। तो इसे मैंने प्याज के साथ ही डाल दिया है ताकि काजू और किशमिश दोनों भी भुन जाए। और इसके साथ में मैं ऐड कर रही हूँ दो हरी मिर्च जिसे मैंने बारीक टुकड़ों में कट किया है। और यहाँ पे ये सब चीज़ें भुन चुकी है तो इस टाइम पे मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच लहसुन पेस्ट। तो यहाँ पे लहसुन को मैं बीच में डाल के भून ले रही हूँ ताकि उसका कच्चापन अच्छे से निकल जाए। और साथ में मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अभी मैंने यहाँ पे लिया एक बड़ा चम्मच खड़ा धनिया जिसे मैंने थोड़ा सा कूट लिया है कि वो हाफ हाफ हो जाए। और साथ में मैं ऐड कर रही हूँ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। एक छोटी चम्मच भर के मैंने आमचूर पाउडर ऐड किया है, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर। और इन सब मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। अगर आपको लगता है कि मसाला अभी ड्राई है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर दें ताकि हमारा मसाला जले नहीं। इसके साथ में ही मैंने नमक भी ऐड कर दिया है। और अभी मैंने लिया यहाँ पे आधी कटोरी ये बॉयल मटर है और इसे भी हम इसके साथ ही भून लेंगे। तो यहाँ पे इसे आप थोड़ा-थोड़ा दबाते हुए भूनें ताकि ये जो मटर है वो मसाले में हल्का-हल्का सा मिक्स हो जाए, क्योंकि हम ये स्टफिंग बना रहे हैं और ये अगर खड़ी-खड़ी रहेगी तो हमारा जो नाश्ता है वो फट सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इसे दबाते हुए अच्छे से भुना है और हमारा मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो इस टाइम पे जो हमने आलू मैश करके रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और अभी हम इसे भी डाल के अच्छे से भूनेंगे। तो यहाँ पे आलू डालने के बाद आप दो से तीन मिनट लो मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से भून लें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसे मैंने अच्छे से भून लिया है और इस टाइम पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद भी मैंने दो मिनट भून लिया है और ये हमारा स्टफिंग रेडी है।
तो अभी आप इसे एक प्लेट में निकाल के साइड पे रखते हैं। अभी मैंने यहाँ पे लिया है ये तीन कप आटा। तो आप चाहे तो इस रेसिपी को मैदे में भी बना सकते हैं। और मैंने एक छोटी चम्मच नमक ऐड किया है और साथ में मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटी चम्मच अजवाइन। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसे खस्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है ये हाफ़ कप ऑयल। तो यहाँ पे मैं ये थोड़ा सा गुनगुना ऑयल का यूज कर रही हूँ। आप चाहें तो ऑयल के जगह पे घी का भी यूज कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे हमें थोड़ा थोड़ा सा ऑयल डालते हुए आटे में अच्छे से इसे मिक्स करना है। तो आप दोनों हाथों से इसे अच्छे से मिक्स करें ताकि ये जो हमारा मोयन है वो बहुत अच्छे से आटे में लग जाए। ये देखें फ्रेंड, मैं दोनों हाथों से इसे मिक्स कर रही हूँ। और अभी मैंने लिया है एक कप पानी। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके हम आटे को गूँथ लेंगे। तो यहाँ पे हमें सख्त आटा लगाना है, लेकिन हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है ताकि हमारा जो आटा है वो एकदम स्मूथ दिखे। आप जितना अच्छा आटा को गूँथेंगे उतना ही आपका जो नाश्ता बनेगा वो क्रिस्पी बनेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा आटा लग चुका है और इसे लगाने में मुझे हाफ कप पानी ही लगे हैं। और अभी हम इसे ढक के 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे रेस्ट पे। 10 मिनट हो चुके हैं और इसे मैं फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आटा कितना स्मूथ ऊपर से दिख रहा है। तो हमें बस ऐसा ही आटा लगाना है। और अभी मैंने इसमें से एक छोटा सा पार्ट लिया है, जितना बड़ा से हम रोटी बनाते हैं बस उतना ही लिया है। और यहाँ पे मैंने लिया है एक बाउल। बाउल में मैंने लिया था एक बड़ा चम्मच मैदा और थोड़ा सा पानी ऐड करके हम एक ग्लू तैयार करेंगे ताकि हम जो नाश्ता बनाए उसे अच्छे से चिपका सकें। अगर पानी से चिपकाते हैं हम कभी-कभी तो हमारा नाश्ता खुल जाता है, तो ऐसे बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। अभी मैंने यहाँ पे जो लोई ली थी उसे डाल के मैं अच्छे से बेलूँगी। तो हमें इसे रोटी के साइज में ही बेलना है और ना ज़्यादा मोटा और ना ज़्यादा बहुत पतला बेलना है। और यहाँ पे ये हमारा रोटी बेल चुका है। तो इस टाइम पे मैंने इसे चाकू से दो पार्ट में कट कर दिया है और आधे पार्ट को हम अभी हटा देंगे यहाँ से। और जो यहाँ पे आधा पार्ट बचा है उस पे हम डालेंगे स्टफिंग। तो जितनी स्टफिंग आ सके उतना आप अपने हिसाब से भरे फ्रेंड्स। और जो हमने ग्लू तैयार किया है वो चारों तरफ से हम इसके कोने पे लगा देंगे। और बस इस पार्ट को उठा के हम दूसरे पार्ट के तरफ मिला देंगे और इसे हाथों से ऐसे प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से पैक हो जाए। ये अच्छे से पैक हो चुकी है, लेकिन अभी हम लोग एक फोर्क लेंगे और फोर्क से इसे इस तरह से प्रेस करेंगे ताकि यहाँ पे एक अच्छा सा डिज़ाइन भी आ जाए और ये और अच्छे से पैक हो जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना इजी है इसे बनाना और ये कितना सुंदर दिख रहा है। तो इसी तरह से हम सारे स्नैक्स को बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट में रखा है और इसे मैं एक कपड़े से ढक दे रही हूँ।
और एक डिज़ाइन मैं आपको और बता रही हूँ, यहाँ पे ये इस तरह से भी हम इसे गूँथ सकते हैं, जैसे हम लोग गुजिया वगैरह बनाते हैं। तो इसी तरह से मैंने सारे स्नैक्स को रेडी कर लिया है और यहाँ पे मैंने ऑयल डाल दिया था गर्म होने के लिए। तो यहाँ पे ऑयल को हमें बहुत हल्का गर्म करना है और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ स्नैक्स को, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कितने कम बबल आ रहे हैं। तो इसे ऐसे ही लो फ्लेम पे आप फ्राई होने दें। इससे जो हमारा स्नैक्स तलेगा वो काफ़ी क्रिस्पी होगा। इसी तरह से हमें दो से तीन बार उलटते पलटते हुए लो फ्लेम पे इसे फ्राई कर लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये कितने अच्छे से फ्राई हो चुकी है।
तो ये जितनी क्रिस्पी दिख रही है, उतनी ही टेस्टी भी है।
और मैं इसे आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखें फ्रेंड, अंदर से पूरी स्टफिंग भरी हुई है। तो आप इस टेस्टी snacksrecipe को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thanks for watching.